नमस्कार, शाम के 4 बजने वाले हैं, यानी वक्त हो गया है Fast n Facts का। Fast n Facts में हम आपको दिखाते हैं बड़ी खबरें पूरी रिसर्च के साथ। मैं हूं अदिति त्यागी और मेरे साथ हैं सचिन।
शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं, पहली खबर का रुख करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मजदूर दिवस के मौके पर यूपी के बलिया में उज्ज्वला योजना की शुरुआत की।
इस मौके पर पीएम मोदी ने योजना की चुनी गई 10 महिलाओं को गैस के कनेक्शन बांटे। पीएम मोदी ने खुद को मजदूर नंबर 1 बताते हुए लेबर्स यूनाइटेड the world का नारा दिया। पीएम ने उज्ज्वला योजना को देश के लिए फायदेमंद बताया। साफ किया कि वो बलिया में यूपी विधानसभा चुनाव का बिगुल बजाने नहीं आए हैं।
आज देश का ये मजदूर नंबर 1 देश के सभी श्रमिकों को, उनके पुरुषार्थ को, उनके परिश्रम को, राष्ट्र को आगे बढ़ाने में उनके अविरत योगदान को कोटि कोटि अभिनंदन करता है। ये देश के लिए किया हुआ काम है, ये गरीबों के लिए किया हुआ काम है। किसी ने लिख दिया कि बलिया में मोदी आज जो कार्यक्रम कर रहे हैं वो चुनाव का बिगुल बजा रहे हैं, वे चुनाव का बिगुल बजा रहे हैं। अरे मेरे मेहरबानों, हमको चुनाव का बिगुल बजाने नहीं आए हैं। ये बिगुल तो मतदाता बजाते हैं, हम बिगुल बजाने नहीं आए।
पीएम मोदी ने मजदूरों के फायदे के लिए लेबर कानून में बदलाव किए जाने का भी दावा किया। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत अगले 3 साल में 5 करोड़ बीपीएल परिवारों को एलपीजी कनेक्शन दिए जाएंगे। योजना के लिए 8,000 करोड़ रुपए का बजट तय किया गया है। सरकारी दावों के मुताबिक 1 करोड़ से ज्यादा लोगों के गैस सब्सिडी छोड़ने की वजह से करीब 5,000 करोड़ रुपए की बचत हुई है। इस बचत को प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में खर्च किया जाएगा।
पीएम मोदी ने बलिया को क्रांतिकारियों की धरती बताया, विकास के जरिए इसकी मिट्टी का कर्ज उतारने का वायदा किया।
बलिया में उज्ज्वला योजना लॉन्च करने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी पहुंचे।
पीएम मोदी वाराणसी में 1000 ई रिक्शा बांटेंगे। रिक्शा चलाने वाले परिवार से भी मुलाकात करेंगे। शाम को पीएम मोदी 80 घाट पर सोलर पावर से चलने वाले 11 ई बोट गंगापुत्रों को सौंपेंगे।
इस वक्त मैं वाराणसी के 80 घाट पे हूँ। आप ये जो बोट देख रहे हैं ये साधारण बोट नहीं है, आप इसको विकास का बोट कह सकते हैं, एक डेवलपमेंट का बोट है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सपनों का बोट है। इसकी खासियत ये है कि ये बैटरी से चलने वाली बोट है, जो पर्यावरण पे होगा, जो क्लाइमेट पे इसका असर होगा, फायदा होगा वो तो होगा ही होगा, इसका इकोनॉमिकल फायदा भी होगा। गंगा के साफ सफाई में इसका एक इंपॉर्टेंट रोल होगा और प्रधानमंत्री ने इन्हीं सोच के मकसद से इसको लॉन्च किया है।
ई रिक्शा बांटने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ई रिक्शा चालकों के साथ चौपाल लगाएंगे। पीएम मोदी अस्सी घाट पर आयोजित शाम बनारस कार्यक्रम में भी हिस्सा लेंगे। शाम करीब 7:45 बजे पीएम मोदी दिल्ली के लिए रवाना होंगे।
प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी का ये छठा वाराणसी दौरा है।
उत्तराखंड के जंगलों में भड़की आग को बुझाने में मौसम की वजह से काफी दिक्कतें आ रही हैं।
उत्तराखंड के श्रीनगर में वायुसेना का Mi-17 helicopter पानी के साथ तैयार खड़ा है, लेकिन खराब मौसम की वजह से उड़ान नहीं भर पा रहा है। नैनीताल के जंगलों में भड़की आग पर काबू पाने के लिए हेलीकॉप्टर से पानी गिराया गया। Mi-17 helicopter ने भीमताल की इस झील से पानी भरा। उत्तराखंड के सभी जिले आग से प्रभावित हैं। जंगलों में लगी आग बेकाबू होती जा रही है। हजारों हेक्टेयर जंगल तबाह हो चुके हैं। केंद्रीय वन और पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने राज्य सरकार को हर संभव मदद का भरोसा दिया है। आपदा प्रबंधन विभाग ने आग पर जल्द काबू पाने की उम्मीद जताई है।
आग को काबू पाने के लिए 6000 लोग अभी तक लगाए गए हैं और हमने सलाह दिया है कि और लोग बढ़ाओ। उनको 5 करोड़ रुपए तुरंत खर्च करने को कहा है। गर्मी के दिनों में आग की घटनाएं प्रायः सभी जंगलों में होती है, उसके लिए बहुत सारे उपाय किए जा रहे हैं कि वो कैसे कम हो।
राज्य सरकार अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर रही है जल्दी से जल्दी स्थिति को नियंत्रण पर लाया जाए और राज्य सरकार के अलावा सेना, ITBP, वायुसेना, NDRF, SDRF सभी अपना अपना कार्य कर रहे हैं और जल्दी से जल्दी स्थितियां नियंत्रण में आ जाएंगी।
NDRF की 3 टीमें भी आग पर काबू पाने की कोशिश में जुटी हैं। उत्तराखंड के जंगलों में बीते एक महीने से भड़की आग की वजह से 6 लोगों की मौत हो चुकी है। आग की वजह से राज्य के करीब 1500 गांवों पर खतरा मंडरा रहा है। कुमाऊं और गढ़वाल में करीब 1900 हेक्टेयर जंगल आग की वजह से तबाह हो चुके हैं। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का 198 एकड़ इलाका भी आग की चपेट में आ चुका है। राजाजी नेशनल पार्क के 70 और केदारनाथ के 60 एकड़ इलाके पर आग ने असर डाला है।
गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने गृह मंत्रालय के अधिकारियों से उत्तराखंड के हालात पर नजर बनाए रखने और हर संभव मदद भेजने को कहा है।
रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने ऑगस्टा वेस्टलैंड घोटाले पर संसद में पूरी जानकारी देने का वादा किया है।
पर्रिकर ने संसद में विस्तार से घोटाले के बारे में पूरी जानकारी देने का दावा किया है। पर्रिकर ने दावा किया है कि डील के लिए नियमों में गलत तरीके से छूट दी गई। पर्रिकर ने रिश्वत लिए जाने को भी साबित करने का दावा किया है। कांग्रेस ने घोटाले में हो रहे खुलासों को बीजेपी का झूठा प्रचार करार दिया है।
जस्ट कांग्रेस को डिफेम करने के लिए, एक कैरेक्टर असैसिनेट करने के लिए हमारे लीडरों के ऊपर वो लांछन लगा रहे हैं, कलंक लगा रहे हैं। इस मुद्दे को उछालकर प्रचार करके वो सत्ता पे आना चाहते हैं।
4 मई को ऑगस्टा वेस्टलैंड घोटाले पर राज्यसभा में बहस होनी है।
यूपीए सरकार के दौरान 2010 में ऑगस्टा वेस्टलैंड से 12 हेलीकॉप्टर की खरीद का सौदा हुआ। हेलीकॉप्टर सौदा 3,600 करोड़ रुपए का था। कुल रकम का 10% हिस्सा रिश्वत में देने के आरोप लगे। इटली की मिलान कोर्ट ऑफ अपील्स ने फैसले के मुताबिक डील में करीब 125 करोड़ की रिश्वत भारतीय नेताओं को दी गई। 225 पेज के फैसले में 4 कांग्रेस नेताओं का जिक्र है, जिनमें मनमोहन सिंह, ऑस्कर फर्नांडिस, अहमद पटेल और सोनिया गांधी शामिल हैं।
ऑगस्टा वेस्टलैंड घोटाले को लेकर सीबीआई कल पूर्व एयर चीफ एसपी त्यागी से पूछताछ करेगी।
बीजेपी सांसद गोपाल शेट्टी की ओर से लोकसभा में पेश किए गए प्राइवेट मेंबर बिल पर सियासत गर्मा गई है।
उत्तर मुंबई से बीजेपी सांसद गोपाल शेट्टी की ओर से पेश किए गए बिल के मुताबिक हर सदस्य को शपथ लेते वक्त भारत माता की जय कहना जरूरी होगा। शेट्टी का यह बिल संविधान के तीसरे अनुच्छेद में संशोधन के लिए पेश किया गया है। जल्दी लोकसभा में बिल पर चर्चा हो सकती है। विपक्ष ने बिल के बहाने बीजेपी पर निशाना साधा है।
प्राइवेट मेंबर बिल मूव करना चाहिए पार्लियामेंट में और एक बार ये पास हो जाता है तो फिर हर सांसद को शपथ विधि के बाद में उसने भारत माता की जय कहना चाहिए। ये मेरा मुद्दा है।
कोई जय हिंद बोलता, कोई जय भारत बोलता, इसमें तुम किसी को फोर्स क्यों करते हो? और हमारे देश में आज तक बोलते हैं, अरे जो समस्या 65 साल से नहीं है आज क्यों क्रिएट कर रहे, मेरे को समझ में नहीं आ रहा।
ज़बरदस्ती भारत माता की जय कहलाने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि ये सब फजूल की बात है और इस देश को ये लोग इसी में उलझा कर रखना चाहते हैं।
आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत के बयान के बाद भारत माता की जय के नारे पर विवाद की शुरुआत हुई थी। मोहन भागवत ने कहा था, नई पीढ़ी को भारत माता की जय के नारे लगाना सिखाया जाना चाहिए। भागवत के बयान के बाद महाराष्ट्र के लातूर में एमआईएम नेता असदुद्दीन ओवैसी ने कहा, वो भारत माता की जय नहीं बोलेंगे। देवबंद के दारुल उलूम ने भारत माता की जय को गैर इस्लामी करार देते हुए इसके खिलाफ फतवा जारी किया था।
बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने बिल को गोपाल शेट्टी की निजी राय बताया।